गुड मॉर्निंग टू ऑल, सभी को नमस्कार। फर्स्ट एड के बारे में क्वेश्चन कर रहे थे। प्रीवियस पार्ट फर्स्ट के अंदर क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट तक ट्वेंटी एट क्वेश्चन को कर लिए थे। आज पार्ट सेकंड के अंदर अपन बात करने वाले हैं। फर्स्ट एड के अंदर ट्वेंटी नाइन से स्टार्ट करते हैं और फिफ्टी क्वेश्चन तक आज सॉल्व करेंगे। देखिएगा, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन में लिखा हुआ है, खुले घाव खुले घाव को खुले घाव की प्रारंभिक देखभाल में शामिल है। जो घाव का प्रकार क्या है, ओपन है, ठीक है ना। तो ऐसी कंडीशन में जो शुरुआती देखभाल की जाती है तो उसमें क्या-क्या करेंगे। सर्वप्रथम ब्लीडिंग को नियंत्रण करते हैं, हाँ कंट्रोल करते हैं, और ओपन वुंड है, ब्लीडिंग हो रही है, उसके ऊपर प्रेशर देंगे, कोच भी रखेंगे। रोगी को घाव वाले अंग को स्थिर रखने के लिए कहें, हाँ मूवमेंट नहीं करना है, मूवमेंट करेगा तो क्या होगा, और भी क्या होगा, ब्लीडिंग होने की संभावना रहती है। और आवश्यकता अनुसार ड्रेसिंग करते हैं। तो इसमें खुले घाव के अंदर ब्लीडिंग को कंट्रोल करते हैं, इमोबिलाइजेस रखते हैं, आवश्यकता अनुसार ड्रेसिंग करते हैं। तो इस प्रकार से D is a correct answer रहेगा। इसके अंदर क्या रहेगा, D is a correct answer रहेगा। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी। इसके अंदर लिखा हुआ है ब्लीडिंग का अर्थ होता है, ब्लीडिंग का अर्थ क्या होता है, जिसमें रक्त का बहना, रक्त का रुकना, रक्त का कम हो जाना और रक्त का अधिक हो जाना, ठीक है। तो रक्त का बहना है ना, हेमरेजिक कंडीशन या रक्त स्राव वाली कंडीशन होती है जिसमें रक्त बहता है, ठीक है ना। तो A is a correct answer रहेगा। नेक्स्ट, अत्यधिक ब्लीडिंग के कारण रोगी का कारण रोगी का बीपी है। जब बॉडी के अंदर से ब्लड है वो बाहर निकल जाता है तो ब्लड प्रेशर क्या होगा, कम हो जाता है, बढ़ जाता है, अप्रभावित रहता है, या कुछ रोगियों में बढ़ जाता है जबकि कुछ में कम हो जाता है। देखो बॉडी के अंदर ब्लड की वॉल्यूम कम हो जाता है तो बीपी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, ठीक है। तो इसके अंदर A is a correct answer है। कम बीपी है उसको किस नाम से जानते हैं, हाइपोटेंशन के नाम से जाना जाता है, हाइपोटेंशन के नाम से जाना जाता है। नॉर्मल बीपी कितना होता है, एक सौ बीस बट्टा अस्सी एम एम डॉट एच जी होता है। ये भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट बात करते हैं फ्रैक्चर के बारे में। फ्रैक्चर का अर्थ होता है एक continuity, discontinuity in in the bone. Bone के अंदर जैसे ये बोन है उसके बोन के अंदर डिसकंटिन्यूटी आ जाती है, मतलब इसमें क्या हो जाता है, डिसकंटिन्यू हो जाता है, जिसको बोलते हैं फ्रैक्चर के नाम से जाना जाता है। फ्रैक्चर या अस्थिभंग जिसके अंदर हड्डी का टूटना, हड्डी का टूटना, A is a correct answer रहेगा। नाक से खून आना इसको बोलते हैं एपिस्टेक्सिस के नाम से जाना जाता है, एपिस्टेक्सिस, एपिस्टेक्सिस के नाम से जाना जाता है।
घाव लगना और पैर का जलन ये नहीं होता है, ठीक है। तो इसके अंदर A is a correct answer रहेगा। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, हड्डी के टूटने पर दिखाई देने वाले लक्षण होते हैं। एक हड्डी टूट जाती है तो क्या-क्या लक्षण देखने को मिलते हैं उसके बारे में बात करते हैं। सबसे पहले बात करें कि जब हड्डी टूटती है तो चोट वाले स्थान पर दर्द होना, हाँ पेन होता है, जहाँ पे हड्डी टूटी है तो वहाँ पे क्या होगा, दर्द होगा, पहला ये है। और उसके बाद में स्वेलिंग, सूजन देखने को मिलती है। संबंधित हाथ पैरों की गतिविधियों का लेवल कम हो जाता है, है ना। तो गतिविधि है जो मूवमेंट है, तो ऐसी कंडीशन इसमें क्या हो जाता है, कम हो जाता है। तो इसके बारे में भी आपको क्या रखना है, ध्यान रखना है। तो बर्न के दौरान प्रदान की जाने वाली प्राथमिक सहायता है, नहीं नहीं पहले वाला कौन सा क्वेश्चन था, तो इसके अंदर कहाँ चला गया क्वेश्चन, हाँ तो इसके अंदर जो लक्षण देखने को मिलते हैं वो सारे के सारे लक्षण देखने को मिलते हैं। तो इसके अंदर क्या राइट होगा, D is a correct answer रहेगा। नेक्स्ट बात करते हैं, फर्स्ट एड बॉक्स में रखी जाने वाली किडनी ट्रे का उपयोग होता है। फर्स्ट एड के अंदर किडनी ट्रे रखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, जिसके अंदर लिखा हुआ है फर्स्ट एड बॉक्स में रखी जाने वाली किडनी ट्रे का काम होता है टूटी हुई हड्डी को सपोर्ट प्रदान करने के लिए, इसमें तो स्प्लिंट काम में लिया जाता है। परीक्षण करने के लिए टॉर्च का यूज किया जाता है। घाव को कवर बांधने के लिए, कवर करने और बांधने के लिए ड्रेसिंग का यूज किया जाता है। व्यर्थ पदार्थों को एकत्रित करने के लिए किडनी ट्रे का काम लिया जाता है। तो D is a correct answer रहेगा। Question number thirty five, question number thirty five के अंदर लिखा हुआ है फ्रैक्चर के दौरान प्रदान की जाने वाली प्राथमिक सहायता है। फ्रैक्चर वाले स्थान को अनावश्यक ही हिलाए डुलाए नहीं, हाँ ये तो हमेशा ध्यान रखना है, इमोबिलाइज रखना है, मतलब गतिहीन रखना है, मूवमेंट नहीं करवाना है, नहीं तो वहाँ पे क्या होगा, इंजुरी हो सकता है, सेल टिश्यू डैमेज हो सकते हैं, इन्फेक्शन होने की संभावना रहती है। खपसी का उपयोग करते समय हड्डी को टूटने वाले स्थान को फिक्स स्थिर रखे हैं, हाँ हड्डी को स्थिर रखते हैं, खपसी का यूज किया जाता है, ये भी सही है। रोगी को सांत्वना दें और तुरंत अस्पताल पहुंचने की व्यवस्था करते हैं, हाँ ये भी सही है। तो इसके अंदर D is a correct answer रहेगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, जलने के दौरान प्रदान की जाने वाली प्राथमिक सहायता है। जलने के दौरान प्रदान की जाने वाली प्राथमिक सहायता क्या है? रोगी को जलने के कारण से दूर हटाएँ। हाँ, ये भी है, एक बर्न वाला पर्सन है और उसको जल गया है तो उसको प्राथमिक सहायता क्या देंगे? सबसे पहले एक फर्स्ट एड होता है कि उसको जहाँ पे जल रहा है, जलने का कारण है, वहाँ से दूर हटाना। दूसरा है, यदि रोगी के कपड़े चिपके हुए हैं तो उसे हटाएँ। हाँ, उन्हें हटाते हैं, चिपक गया है तो उसको धीरे धीरे हटाना है। आवश्यकता अनुसार जले हुए भाग को ठंडे पानी में डुबो कर रखते हैं, दस मिनट के लिए डुबो कर रखते हैं, ये भी सही है। तो ये सारे प्रयास किए जाते हैं। D is a correct answer रहेगा। नेक्स्ट है, ब्लीडिंग हेतु प्राथमिक देखभाल में शामिल नहीं है। जब व्यक्ति को ब्लीडिंग हो रही है तो उस कंडीशन में प्राथमिक सहायता में शामिल नहीं है। क्या शामिल नहीं है? सबसे पहले ब्लीडिंग हेतु प्राथमिक सहायता में शामिल नहीं है। प्रभावित भाग को हार्ट के लेवल से निचले लेवल पे रखना, प्रभावित भाग को हार्ट के लेवल से निचले लेवल पे रखना नहीं, ये तो गलत हो गया। हमेशा ध्यान रखना है कि ब्लीडिंग हो रहा है तो हार्ट के लेवल से उस पार्ट को क्या रखना है, ऊपर की तरफ रखना है, ताकि ब्लड का क्लॉट आसानी के साथ में बन जाए, वहाँ पे ब्लीडिंग का प्रेशर ना हो, ब्लीडिंग रुक जाए। प्रभावित भाग को ऊपर उठाना, हाँ ये सही है। और रक्त बंद लगाना, हाँ टाई करना, ये भी सही है। साइकोलॉजी सपोर्ट देना, ये भी सही है। तो इसके अंदर जो बताया गया है कि इसके अंदर क्या शामिल नहीं है, तो A is a correct answer रहेगा, ये शामिल नहीं है, ये गलत है। नेक्स्ट नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, जिसके अंदर लिखा हुआ है ओपन फ्रैक्चर से आप क्या समझती हैं। ओपन फ्रैक्चर है, खुला है, इसका मतलब जैसे देखो फ्रैक्चर एक तो ओपन होता है, ये क्लोज होता है। जैसे ये हड्डी है, इसके अंदर ऊपर ऊपर क्या है, ये बीच में हड्डी है और उसके ऊपर क्या है, मसल्स है, मांस है, स्किन है। तो ये जो हड्डी है, बीच वाली जो हड्डी है, ये बाहर निकल जाती है, है ना। इस स्किन को रफ रफसर करके इसको फाड़ करके बाहर निकल जाता है, तो उसको इस प्रकार का जो फ्रैक्चर होता है ना, उसको बोलते हैं ओपन फ्रैक्चर के नाम से जाना जाता है। फ्रैक्चर का वह प्रकार जिसमें फ्रैक्चर स्थल के ऊपर की त्वचा की निरंतरता टूट जाती है, हाँ ये सही है, ठीक है। इसमें क्या होता है कि ऊपर की निरंतर स्किन है वो टूट जाती है, हड्डी बाहर की तरफ दिखाई देती है, इसको बोलते हैं ओपन फ्रैक्चर के रूप में जाना जाता है। दूसरा फ्रैक्चर का प्रकार जिसमें फ्रैक्चर स्थल के ऊपर की स्किन निरंतरता ब्रेक नहीं होती है, इसको बोलते हैं, दूसरे वाले को तो अपने बोलेंगे क्लोज, क्लोज फ्रैक्चर के नाम से जाना जाता है। और तीसरा है फ्रैक्चर का प्रकार जिसमें प्रभावित हड्डी है हरी लकड़ी की स्टिक जैसी हो जाती है। तो इसमें बताया गया है कि फ्रैक्चर का एक ऐसा प्रकार जैसे इस प्रकार से मोड़ते हैं तो इस प्रकार से एक खपसी बाहर की तरफ निकल जाती है, जैसे ग्रीन स्टिक फ्रैक्चर, इसको बोलते हैं ग्रीन स्टिक फ्रैक्चर। और ग्रीन स्टिक फ्रैक्चर में जो हड्डी ऐसे मोड़ते हैं तो इसमें एक तरफ ऐसे छिलके के रूप में बाहर निकलते हैं। ये मोस्टली किसके अंदर पाया जाता है? ग्रीन स्टिक फ्रैक्चर चिल्ड्रन के अंदर पाया जाता है, ये ध्यान रखना है। ग्रीन स्टिक फ्रैक्चर के बारे में बहुत इंपॉर्टेंट है, किसमें पाया जाता है? बच्चों के अंदर देखने को मिलता है। हड्डियाँ बच्चों की सॉफ्ट होती है, इसलिए ग्रीन स्टिक फ्रैक्चर होने की संभावना सबसे ज़्यादा रहती है। जैसे ही प्रेशर पड़ेगा ग्रीन स्टिक फ्रैक्चर मतलब हड्डी एक कॉर्नर से क्या है, मार्जिन से बाहर की तरफ ऐसे निकल जाएगी। <clears throat> उसके बाद में है इस प्रकार के फ्रैक्चर के दौरान फ्रैक्चर लाइन बहुत ही महीन होती है, जो हेयर लाइन स्ट्रक्चर होती है जिसको फिशर फ्रैक्चर के नाम से जाना जाता है, F I double S U R E, fissure fracture. ठीक है, तो ये आपको बात ध्यान में रखना है। <clears throat> तो इसके अंदर आपको पहला वाला क्या है, फ्रैक्चर का वह प्रकार जिसमें ऊपर की स्किन की निरंतरता टूट जाती है तो उसको ओपन बोलते हैं। दूसरे वाले के अंदर क्लोज कहेंगे। तीसरे वाले में ग्रीन स्टिक फ्रैक्चर होता है और चौथे नंबर पे फिशर फ्रैक्चर के नाम से जाना जाता है। तो इसके अंदर A is a correct answer रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी नाइन। थर्टी नाइन के अंदर यही बताया गया है कि बंद प्रकार का फ्रैक्चर होता है। क्लोज्ड फ्रैक्चर से आप क्या समझते हैं? फ्रैक्चर का वह प्रकार जिसमें बी जे सही आंसर रहेगा। फ्रैक्चर का वह प्रकार जिसमें फ्रैक्चर स्थल के ऊपर की स्किन की निरंतरता ब्रेक नहीं होती है। ठीक है, तो इसके अंदर B is a correct answer रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। फ्रैक्चर के उपचार हेतु उपयोग में ली जाने वाली पद्धति है। फ्रैक्चर हो गया है तो उसमें कौन कौन सी पद्धति है या विधियां हैं काम में ली जाती है? Reduction of fracture, traction, use of plaster cast और उपरोक्त सभी। तो इसके अंदर D is a correct answer रहेगा। ट्रैक्शन यूज करते हैं, रिडक्शन ऑफ फ्रैक्चर ये भी यूज़ किया जाता है, यूज ऑफ प्लास्टर कास्ट ये भी यूज़ किया जाता है। तो D is a correct answer रहेगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन, निम्न में से फ्रैक्चर किस कारण से हो सकते हैं? फ्रैक्चर हड्डी का टूटना, मोटर वाहन दुर्घटना, गिरना, किसी भारी वस्तु से प्रहार, उपरोक्त सभी। तो इसके अंदर D is a correct answer रहेगा। रोगी, एक रोगी के ट्रैक्शन लगाने का उद्देश्य है। ट्रैक्शन क्यों लगाया जाता है? ट्रैक्शन का मतलब होता है कि उसको खिंचाव, है ना, खिंचाव क्यों किया जाता है?
टूटी हुई अस्थि को भागों को सामान्य एनाटॉमिकल स्थिति में लाना। जैसे ये हड्डी है, ये टूट गई है तो ये क्या हो गई, एक दूसरे के ऊपर चढ़ गई है। तो ये वाला जो जो लेवल में लाने के लिए ये इस प्रकार से सही सीध में लाने के लिए क्या करते हैं, इस इस साइड से हड्डी को खींचते हैं। तो इस प्रकार से इसको एक तो एनाटॉमिकल स्थिति में लाने के लिए, हाँ टूटी हुई हड्डी को स्थिर रखने के लिए, तो यदि ट्रैक्शन सपोर्ट देते हैं तो इससे क्या होगा कि हड्डी है वो एक फिक्स लेवल पे आएगी। डिफॉर्मिटीज़ की रोकथाम हेतु कोई भी डिफॉर्मिटीज़ है उसको रोकथाम करने के लिए उपरोक्त सभी, तो इसके अंदर D is a correct answer रहेगा। नेक्स्ट बात करते हैं, D is a correct answer रहेगा। नेक्स्ट बात करते हैं question number forty three. Question number forty three के अंदर है, एक रोगी के खपची लगाते समय किन बातों का ध्यान रखना है। एक व्यक्ति को आ, क्या लगाते हैं, स्प्लिंट का यूज़ किया जा रहा है, तो स्प्लिंट का यूज़ करते समय किन बातों का ध्यान रखना है देखिएगा। सबसे पहले स्प्लिंट लगाते हैं जब फ्रैक्चर हड्डी टूट जाती है तो, तो ऐसी कंडीशन में जो स्प्लिंट लगाते हैं तो क्या ध्यान रखना है, खपची हल्की होनी चाहिए, हाँ वज़न ज़्यादा नहीं होना ज़रूरी है, वज़न ज़्यादा नहीं होना चाहिए, पहला वाला सही है। दूसरा है, खपची लगाने से पूर्व अस्थि के उभार वाले स्थान पर रुई या गद्दी के पेड़ लगाने चाहिए। हाँ रुई है जो लगाते हैं उसको बीच बीच में लगा देना है ताकि डायरेक्ट खपसी सपोर्ट करे और उसको प्रेशर के साथ में उसको दर्द न हो। खपसी के कारण रोगी के रक्त परिसंचरण में कोई बाधा उत्पन्न नहीं होनी चाहिए, इतना टाइट भी नहीं बांधनी है कि ब्लड सप्लाई बंद हो जाए, तो इसके अंदर D is a correct answer रहेगा। नेक्स्ट बात करते हैं, एक रोगी को प्लास्टर कास्ट लगाते समय किस बात का ध्यान रखना है। प्लास्टर लगा रहे हैं, प्लास्टर कास्ट किया जा रहा है, तो इसके अंदर किन बातों का ध्यान रखना है। एक रोगी को प्लास्टर कास्ट लगवाते समय किस बात का ध्यान रखना है, किस बात का ध्यान रखना है देखिएगा। सबसे पहले लिखा हुआ है इसे अत्यधिक सख्त टाइट नहीं लगाना चाहिए। हाँ ये तो सही है कि जब प्लास्टर कास्ट करते हैं टाइट करेंगे तो ब्लड सप्लाई क्या होगा, इंटरप्ट होगी, बाधा उत्पन्न करेगी, ब्लड सप्लाई नहीं हो पाएगी, दर्द होगा। प्लास्टर कास्ट लगाते समय टूटी हुई हड्डियों को हिलने डुलने नहीं देना चाहिए। प्लास्टर कास्ट लगाते समय टूटी हुई हड्डियों को हिलने डुलने नहीं देना चाहिए, हाँ ये भी सही है। यदि संभव हो तो प्लास्टर कास्ट लगाते समय हाथ पैरों की अंगुलियों को खुला रखना है। हाँ हाथ पैर की अंगुलियाँ हैं उसको खुला रखना है ताकि वो मूवमेंट करेगा, उससे ये मालूम पड़ेगा साइनोसिस वाली कंडीशन है, उसको देखते हैं, ठीक है। तो उपरोक्त सभी। तो इसके अंदर प्लास्टर कास्ट करते समय ये सारी सारी बातों को ध्यान में रखना है। इसके अंदर D is a correct answer रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन बच्चों बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। ग्रीन स्टिक फ्रैक्चर वाला है ना, ये वाला बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। Question number forty six, forty five, forty five के अंदर लिखा हुआ है, फोर्टी फाइव में लिखा हुआ है, निम्न में से, निम्न वाक्यों में से ग्रीन स्टिक फ्रैक्चर के बारे में सही वाक्य है। ग्रीन स्टिक फ्रैक्चर जैसे एक ग्रीन लकड़ी है उसको ऐसे मोड़ते हैं तो ऐसी कंडीशन में यहाँ एक साइड से कॉर्नर से इस प्रकार से हड्डी बाहर निकल जाती है, जिसको बोलते हैं ग्रीन स्टिक फ्रैक्चर। और मोस्टली जो किसके अंदर देखने को मिलती है, चिल्ड्रन के अंदर देखने की मिल, देखने को मिलती है। फ्रैक्चर का वह प्रकार जिसमें फ्रैक्चर स्थल के ऊपर की स्किन की निरंतरता टूट जाती है, जिसको बोलते हैं ओपन फ्रैक्चर। फ्रैक्चर का प्रकार जिसमें फ्रैक्चर स्थल के ऊपर की स्किन की निरंतरता ब्रेक नहीं होती है, जिसको बोलते हैं क्लोज फ्रैक्चर। क्लोज फ्रैक्चर के नाम से जाना जाता है। तीसरा है फ्रैक्चर का वह प्रकार जिसमें प्रभावित भाग एक हरी लकड़ी की स्टिक जैसी हो जाती है, तो इसको बोलते हैं ग्रीन स्टिक फ्रैक्चर। और तो इसके अंदर ग्रीन स्टिक फ्रैक्चर होता है। इस प्रकार के फ्रैक्चर के दौरान फ्रैक्चर लाइन बहुत ही महीन फीचर हो जाती है, महीन हो जाती है, जिसको फीचर फ्रैक्चर के नाम से जाना जाता है। तो क्वेश्चन के अंदर क्या पूछा गया है कि ग्रीन स्टिक फ्रैक्चर के बारे में सही है, तो ग्रीन स्टिक फ्रैक्चर के अंदर C is a correct answer रहेगा। इसके अंदर क्या है, C is a correct answer रहेगा। नेक्स्ट है, निम्न में से हेयर लाइन फ्रैक्चर लाइन के बारे में क्या समझते हैं। जैसे एक हड्डी है, ये हड्डी है, इसमें हल्की हल्की क्या है, इस प्रकार से एक हेयर लाइक स्ट्रक्चर जैसा फ्रैक्चर हुआ है, तो उसको इसके अंदर कौन सा सही कथन है, तो इस D is a correct answer है इसमें, है ना, D is a correct answer है, क्योंकि मैंने आपको ये सारे पहले बताया हुआ है। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं फ्रैक्चर के बारे में, सॉरी फ्रैक्चर के बाद प्लास्टर कास्ट लगाने का क्या उद्देश्य है। जब हड्डी टूट जाती है तो प्लास्टर कास्ट है, प्लास्टर क्यों करते हैं? टूटी हुई हड्डी को फिक्स रखने के लिए, हाँ ये भी सही है। दूसरा है टूटी हुई हड्डी को जुड़ने में प्रक्रिया को तेज़ करने के लिए, हाँ ये भी सही है। विकृतियों की रोकथाम हेतु ये भी सही है। तो इस प्रकार से D is a correct answer रहेगा। Next question number forty eight, food poison के दौरान रोगी को प्रदान की जाने वाली देखभाल है।
फूड पॉइजन के अंदर क्या देखभाल करते हैं देखिएगा। सबसे पहले बात करते हैं फूड पॉइजन, जिसके अंतर्गत रोगी को उल्टी के लिए प्रोत्साहित करते हैं, हाँ ये भी करते हैं। रोगी को अधिक मात्रा में पानी पीने के लिए कहते हैं, ये भी कहते हैं। रोगी को आश्वस्त करते हैं, रीअश्योरेंस करते हैं, साइकोलॉजी सपोर्ट देते हैं, ये भी करते हैं। तो D is a correct answer रहेगा। नेक्स्ट बात करते हैं, निम्न में से खाद्य विषाक्तता का लक्षण है। जब एक फूड पॉइजन वाला पर्सन है तो क्या-क्या लक्षण देखने को मिलते हैं। जब मैंने बच्चों क्लास करवाया था थ्योरी वाला, तो उसके अंदर आपको बताया था कि फूड पॉइजन के अंदर उल्टी होना, जी मचलना, नोजिया, घबराहट और पेट में दर्द, ये लक्षण देखने को मिलते हैं। तो इसके अंदर D is a correct answer रहेगा। नेक्स्ट <coughs> एंड लास्ट क्वेश्चन है, बर्न जलने के रोगी को लगाए जाने वाला इंजेक्शन है। जब कभी भी बर्न होता है तो डीपीटी, बीसीजी, टीटी और पेंटा फाइव नहीं लगाते, ओनली टीटी का इंजेक्शन लगाते हैं, टीटी, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में रखना है। C is a correct answer रहेगा। तो आज के इस वीडियो के अंदर जो पार्ट सेकंड है फर्स्ट एड का, तो इसके अंदर 29 से लेकर के 50 क्वेश्चन के बारे में डिस्कशन किया। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।